सो, दोस्तों आज हम ऐसे पांच गोल्डन रूल के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप माइक्रोफाइनेंस में काम करते हैं तो ये आपको पता होना ही चाहिए। अगर आप माइक्रोफाइनेंस में काम करते हैं और आपको ये फाइव गोल्डन रूल्स नहीं मालूम है तो फिर आप कुछ मिस कर रहे हैं। सो, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे फाइव गोल्डन रूल कौन से हैं और ये किस तरीके से हमें फ़ायदा पहुंचाते हैं अगर हम माइक्रोफाइनेंस में काम कर रहे हैं तो। सो, उससे पहले आपसे हमेशा की तरह एक निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारा मिशन है इंडिया को फाइनेंशियली अवेयर बनाना, तो आप हमारा उसमें साथ दे सकते हैं। सो आइए चलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैलेंद्र और स्वागत है आपका MARKET MYSTERY चैनल में। आज हम बात करेंगे कि वो कौन से फाइव गोल्डन रूल्स हैं अगर हम माइक्रोफाइनेंस में काम करते हैं तो हमें पता होना चाहिए, और किस तरीके से वो हमारी मदद करते हैं और किस तरीके से हमारी हेल्प करते हैं, तो ये हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर हम माइक्रोफाइनेंस में काम कर रहे हैं। आप देखते हैं जनरली हम माइक्रोफाइनेंस में काम करते हैं, फिर उसी में आगे करियर बनाते हैं अपना, उसी में अपने लिए हम अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं और बहुत सारी चीज़ें वहीं हम देखते रहते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं अपने लाइफ में। वहीं साथ साथ हमें अपने जो पांच गोल्डन रूल्स जो हैं, अगर वो हमें शुरुआती स्टेज पे, यानी आप जब फ्रंट लाइन ऑफिसर हैं, सीआरओ या जो भी अलग-अलग नाम होते हैं अलग-अलग कंपनी में, अगर मतलब कह लो कि आपकी फर्स्ट जॉब है जो शुरुआत की जॉब होती है फ्रंट लाइन की, अगर उसमें आप काम करते हैं तो आपको ये रूल्स मालूम होना चाहिए, जिससे क्या होगा कि आने वाले आप प्रमोशन लेंगे जब बीएम के लिए, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर के लिए, एरिया मैनेजर के लिए, स्टेट के लिए, तो आपको ये पहले से मालूम रहेंगे, तो ये आप नीचे भी अपने टीम को बता सकें। और अगर आप फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं तो इसको फॉलो करके आप आगे बढ़ सकते हैं और अपनी लाइफ में बहुत अच्छा ग्रोथ कर सकते हैं। तो ध्यान से देखें, वीडियो को स्किप ना करें, नहीं तो कुछ आप मिस कर देंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपने पहले गोल्डन रूल की, गुड बिहेवियर विद कस्टमर। यानी जो आपके कस्टमर हैं, जो हमारे कस्टमर हैं, जिनको हम लोन देते हैं, जिनसे हम कलेक्शन लेते हैं, उनके साथ हमारा बिहेवियर बहुत अच्छा होना चाहिए। बिहेवियर कैसे अच्छा होना चाहिए? जब आप हम सोर्स करते हैं, जब हम ग्रुप बनाते हैं, जब महिलाओं से हम बात करते हैं, तो हमारा एक शिष्टाचार तरह होना चाहिए, बात करने का तरीका होना चाहिए कि वो कितने बड़े हैं और वो सारी चीज़ें आपको मेंटेन रखना है। किसी से तू तड़ा करके बात नहीं करनी है, हमेशा एक रिस्पेक्ट से बात करनी है, आप करके बात करनी है, हमेशा अपनी डिग्निटी मेंटेन करके रखनी है। हमारे जो रूल्स हैं माइक्रोफाइनेंस के, उसके अकॉर्डिंग हमें बात करनी है। किसी घर में अंदर जाके बात नहीं करनी है, हमें किसी ऐसे पब्लिक प्लेस पे बात करनी होती है, हमें किसी घर के बाहर एक मीटिंग लेनी होती है, तो उस तरीके का हमें ध्यान रखना चाहिए। साथ ही साथ हमें कस्टमर से बात करने के बारे में हमें मालूम होना चाहिए कि हमें कस्टमर से कैसे बात करनी है। अगर कोई कस्टमर अग्रेसर है, कोई हमसे बार बार सवाल पूछ रहा है, तो हमें उसको पोलाइटली रिप्लाई देना चाहिए, हमें उन्हें समझाना चाहिए, उनके सारे डाउट क्लियर करना चाहिए। तो कस्टमर से हमेशा बिहेवियर अच्छा रखें, उनके साथ कभी बदतमीजी नहीं करें, ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर हम माइक्रोफाइनेंस में काम कर रहे हैं। अब इसमें अपने नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, loan as per need and capacity. यानी हम जिन कस्टमर को लोन दे रहे हैं उनकी नीड जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है और उनकी कैपेसिटी भी जानना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। मान लिया हमने दस महिलाओं का ग्रुप बनाया तो उनकी सबकी हम नीड पूछते हैं। जब हम ग्रुप बनाते हैं तो हम पूछते हैं किस लिए आप पैसा ले रहे हैं, क्या नीड है, क्या ज़रूरत है इस पैसे की। तो कोई अपना पशुपालन बताता, तो कोई आप सब्जी का व्यापार बताता, तो कोई का अपना किराने का बताता है, तो इस तरीके से अलग अलग लोग अपना अपना व्यापार बता देते हैं। तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो जब हम कस्टमर की नीड्स पूछते हैं तो हमें ये मालूम चलता है कि कस्टमर उस नीड के लिए पैसा ले रहा है या किसी दूसरी चीज़ में लगाएगा, या वो नीड जो बता रहा है वो सही है या नहीं, ये हमें जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। साथ ही साथ कैपेसिटी, जब हमने सबकी नीड जान ली, अब हमें उनकी कैपेसिटी भी जानना जरूरी है। हो सकता है दस महिलाओं का ग्रुप है आपका, हो सकता है उसी ग्रुप में कोई महिला हो जिसको आप बीस हज़ार देना चाह रहे हो, वो बीस हज़ार की रिपेमेंट कर सके, लेकिन कई महिलाएं होंगी वो बीस हज़ार की किस्त नहीं भर सकती, तो हो सकता है उनकी कैपेसिटी पंद्रह हज़ार के लोन की हो। ऐसा जरूरी नहीं है कि आपकी दस महिलाएं तो दस को बराबर लोन देना चाहिए। आप महिलाओं की कैपेसिटी के हिसाब से लोन को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं, लोन को उनको दे सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो, जिससे क्या होगा कि आपके लोन का जो रिपेमेंट होना होगा तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, जिससे हम कस्टमर के साथ स्मूथ और अच्छा बिहेवियर रख पाते हैं आगे चल के। अब इसमें हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, complete and correct information safe on loan. यानी हमें कस्टमर को जो हम ग्रुप बना रहे हैं, जितनी महिलाओं को हम ग्रुप बना रहे हैं, उनको हमें कंप्लीट और करेक्ट इन्फॉर्मेशन देना चाहिए। यानी हमें जो भी लोन के रिगार्डिंग जो भी हमारी चीज़ें हैं, जो भी कंपनी की प्रोसेस है, वो हमें बताना चाहिए। क्या होता है, कई बार हम सोचते हैं कि जल्दी ग्रुप बनाने के चक्कर में हम उन्हें पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं, उनको करेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं देते, जिससे क्या होता है बाद में डिस्प्यूट होते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, उसके कारण हमारे कलेक्शन में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। जनरली क्या होता है, गांव के कस्टमर होते हैं, उनको फाइनेंस के बारे में इतना नॉलेज नहीं होता है, वो अपनी बात को पकड़ लेते हैं कि नहीं हमें तो उन्होंने बताया नहीं था, हम क्यों ऐसा करें। लेकिन अगर आप शुरुआती दौर में जब हम ग्रुप बनाते हैं तो अगर हम उन्हें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे लोन के बारे में कि भाई इतना लोन है, इतनी ईएमआई आएगी, इतना इंश्योरेंस लगेगा, इतने दिन में पेमेंट करना है, ये सारी चीज़ें आप बताते हैं, करेक्ट इन्फॉर्मेशन देने और सही सही इन्फॉर्मेशन आप दे देते हैं पहली और दूसरी मीटिंग में, तो उसके बाद अगर आपका लोन सेफ हो जाता है, यानी आपका रीपेमेंट आप रुकेगा नहीं और रीपेमेंट हमेशा टाइम से आएगा। तो ये जनरली हम गलती कर देते हैं कई बार, अगर हम ये फाइव गोल्डन रूल्स याद नहीं रखते हैं और इसके कारण हम कस्टमर से सही से बात नहीं कर पाते, उन्हें सही से इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाते, सही से लोन के बारे में बता नहीं पाते हैं जल्दी के चक्कर में या किसी कारण से, तो फिर बाद में हमारे ये डिस्प्यूट निकल के आते हैं जब हमारा कलेक्शन आता है, क्योंकि कस्टमर फिर बोलते हैं कि सर आपने हमें नहीं बताया था, ऐसा नहीं, तो उस समय हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए शुरुआती दौर से आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दें, कंपनी के बारे में बताएं, साथ ही साथ कंपनी के सारे जो भी कंप्लेन कहाँ करना है, कैसे करना है, कंपनी का टाइमिंग क्या है, कब कंपनी बंद रहती है, कब चालू रहती है, सारी चीज़ें उनको बताएं। करेक्ट इन्फॉर्मेशन दें लोन की कि भाई आपका इतना लोन मिलेगा, इसमें से इतना आपका कट के आएगा, इतना हाथ में मिलेगा या बैंक खाते में आपके आएगा, और इसकी ईएमआई ये है इतने महीने के लिए, ये सारी चीज़ें आप एक बार सही से दें उनको, जिससे कस्टमर सेटिस्फाई हो जाए, तो इससे रीपेमेंट में आपके प्रॉब्लम नहीं आएगी।
अब इसमें हम अपने अगले पॉइंट की बात करते हैं कि keep customer information safe and secret, यानी कस्टमर की इन्फॉर्मेशन हमें सुरक्षित और गुप्त रखना चाहिए। क्या होता है जब हम कस्टमर से मिलते हैं, ग्रुप बनाते हैं, तो कस्टमर हमें बहुत सारी चीज़ें अपने बारे में बता देते हैं, क्योंकि हम जब उनसे पूछते हैं, उनके फैमिली के बारे में पूछते हैं, आ, उनकी आर्थिक स्थिति के बारे में पूछते हैं, उनके परिवार के बारे में, उनके गाँव के बारे में और सारी चीज़ें बहुत पूछते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें उनकी सेफ और गुप्त रखना चाहिए, हमें किसी को बताना नहीं चाहिए। कभी कई बार क्या होता है, कोई कस्टमर पूछ लेता है या गाँव के कोई दूसरे लोग पूछ लेते हैं या कोई दूसरे कंपनी वाले पूछ लेते हैं, तो आपको ये नहीं बताना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। ये आपका कस्टमर है, आपकी कस्टमर की इन्फॉर्मेशन आपको सेफ रखनी चाहिए, किसी को बतानी चाहिए, ये बहुत हमेशा ध्यान रखना। कभी कभी क्या होता है, कस्टमर की से कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी होती है जो आपको कस्टमर बता देता है लोन की वजह से, लेकिन कस्टमर नहीं चाहता कि उसकी इन्फॉर्मेशन वो बाहर जाए और आप बता देते, तो ऐसे में कस्टमर का डिस्टर्ब भी होता है और कस्टमर कई बार इन सारी चीज़ों से लोन की रिपेमेंट में भी इशू बनाता है। तो हमेशा कस्टमर की सेफ रखना चाहिए, इन्फॉर्मेशन गुप्त रखना चाहिए, और जिससे कस्टमर की कभी भी जो प्राइवेसी है ख़त्म ना हो और आपके साथ स्मूथ उसका रिलेशन चले। अब हम इसमें अपने लास्ट पॉइंट की बात करते हैं, correct and timely resolution of customer complaint. क्या होता है जब हम कस्टमर को लोन दे देते हैं, जब हम लोन देने के बाद कस्टमर की अगर कोई इशू आते हैं या वो हमें कंप्लेन करते हैं ब्रांच आके या हमारे किसी भी चीज़ को लेके, तो हमें उनकी सही सही मदद करनी चाहिए और समय पे करना चाहिए। उनका रेजोल्यूशन जो है कंप्लेन का वो टाइमली देना चाहिए। यानी आपको मालूम है कोई चीज़ हमें एक हफ्ते में बतानी है, तीन दिन में बतानी है, तो आप उसको टाइमली बताएं, किसी को डिले ना करें, जिससे किसी का काम ना बिगड़े और आपको भी प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि बहुत सारे कस्टमर आपसे एक साथ कंप्लेन करेंगे, अगर उनका टाइमली आप रिप्लाई नहीं करेंगे तो आपके ऊपर भी बर्डन आ जाएगा। साथ ही साथ अगर सही से इन्फॉर्मेशन देंगे तो एक बार में काम हो जाएगा। अगर आप घुमा फिरा के इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे उनको तो कस्टमर एक बार में समझ जाएगा और आगे भी आपसे नहीं पूछेगा। तो ये आपके लिए बड़ा स्मूथ हो जाएगा बिजनेस में, और आपका बिजनेस करना उस गाँव में भी, साथ में आपका कलेक्शन, ये सारी चीज़ें आपके साथ बहुत स्मूथ होने लगती हैं। सो हमेशा करेक्ट एंड टाइमली रेजोल्यूशन दें, कस्टमर के कंप्लेन का डिले ना करें कभी भी। सो ये थे पांच गोल्डन रूल जो आपने जाने। साथ ही साथ अगर ओवरऑल हम बात करें, अगर हम माइक्रोफाइनेंस में काम करते हैं तो हमें पांच गोल्डन रूल यानी फाइव गोल्डन रूल हमें मालूम होना चाहिए, जिससे हम अपना बिजनेस बहुत स्मूथ तरीके से कर सकें और आगे भी हम अपने अच्छे से काम कर सकें। सो उम्मीद करता हूं आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों परिजनों में शेयर करें और उन लोगों को भी शेयर करें जो माइक्रोफाइनेंस में काम करते हैं या करना चाहते हैं। बैंकिंग और फाइनेंस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप जो स्क्रीन पर वीडियो देख रहे हो जाकर इनमें से कोई एक चेक करिए, हो सकता है कोई आपके काम की बात निकल आए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।